Hello friends, welcome back to my knitting channel, जिसकी आज की वीडियो में हम ये सिंगल कलर डिज़ाइन बनाना सीखेंगे। बहुत इजी ये डिज़ाइन है और बहुत सुंदर लगता है ये बनाने के बाद। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए फंदे हमें लेने हैं 11 के मल्टीपल में प्लस फोर प्लस टू। इलेवन के मल्टीपल में हमारा, इलेवन के मल्टीपल में ये डिज़ाइन हमारा बनेगा। प्लस फोर फंदे हम ये लेंगे और एक एक फंदा एजेस के लिए। तो eleven plus eleven plus eleven plus four plus two. तो यहाँ पर हमने थर्टी नाइन फंदे अपनी सिलाई में लिए हुए हैं। फर्स्ट रो हम राइट साइड से बनाना शुरू करेंगे। ये पहला फंदा जो एजेस का फंदा है, इसको आप बिना बुना भी रख सकते हैं। हम इसे सीधा बुन रहे हैं। इसको हम यहाँ से डिज़ाइन में काउंट नहीं करेंगे, ये एक्स्ट्रा फंदा है। हमारा डिज़ाइन सेकंड फंदे से स्टार्ट होगा। डिज़ाइन स्टार्ट करने के लिए धागे को अपनी साइड लाएंगे और चार फंदे उल्टे बुनेंगे। ये देखिए, चार फंदे हमने उल्टे बुने। अब धागा पीछे ले जाएंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे। दो फंदे सीधे बुनने के बाद ये तीसरा फंदा है, इसका हमें एक फंदे को एक के तीन बनाने हैं। तो देखिए कैसे बनाएंगे। पहले इसे हम एक बार बुनेंगे। ये फंदा हमने लूज रखना है, इसको थोड़ा सा हम लूज कर लेंगे। ये देखिए हमने इसको लूज कर लिया। इसके बाद ये धागा है हमारा, इसको हम सिलाई पर से लपेट के वापस पीछे ले जाएंगे ऐसे। इसको भी लूज रखेंगे और फिर एक बार इसी फंदे को दोबारा से सीधा बुनेंगे। देखिए ये एक फंदे के हमारे तीन फंदे बन गए हैं। एक हमने पहले बुना, फिर धागा पीछे जो हमने लपेटा ये भी हमारा एक फंदा बन गया और ये दोबारा से बुना, तीन हो गए। अब नेक्स्ट फंदे को हम बिना बुना ही उतारेंगे। ये देखिए बीच वाला फंदा है, ये इसको हमने बिना बुना ही रखना है। इसे नेक्स्ट फंदे को फिर से हम एक का तीन करेंगे। तो पहले हम इसे बनाएंगे, ये हमें लूज रखना है धागा, ये ध्यान रखेंगे। फिर से धागा लपेटते हुए पीछे जाएंगे सिलाई पर, इस धागे को भी हमें लूज रखना है। फिर से इसी फंदे को एक बार और बुन लेंगे। तो ये एक के तीन हो गए। दो फंदे सीधे बुनेंगे। अब देखिए यहाँ पर हमारे इलेवन फंदे कंप्लीट हो गए हैं। चार फंदे हमने उल्टे बुने, फिर दो फंदे सीधे, सिक्स, सेवन्थ फंदे पे हमने एक का तीन किया, एट्थ फंदा बिना बुना उतारा, नाइन्थ फंदे को फिर से एक का तीन किया और टेंथ और इलेवेंथ को सीधा बुना। ये इलेवन फंदे हमारे यहाँ पर फर्स्ट पार्ट के कंप्लीट हो गए। अब इसी तरह से इलेवन फंदों को रिपीट करते जाएंगे। चार फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, फिर एक का तीन करेंगे, बिना बुना फंदा उतारेंगे और फिर से एक फंदे को हम देखिए तीन फंदे इस तरह से हम बना लेंगे। दो फंदे सीधे बुनेंगे। अब ये हमारे नेक्स्ट इलेवन फंदे कंप्लीट हो गए हैं। इसी तरह से आपकी सिलाई में जितने भी फंदे हैं उसको आप इसी तरह से बुनते जाएंगे। चलिए फर्स्ट रो को कंप्लीट कर लेते हैं। फर्स्ट रो हमारी बनकर कंप्लीट हो गई है। अब रॉन्ग साइड में आ जाते हैं रो सेकंड के लिए। यहाँ पर देखिए हमने क्या करना है, हम सारे फंदों को उल्टा बुनेंगे, सिर्फ इन फंदों को छोड़कर जो हमने एक के तीन बनाए थे। एक एक करके सारे फंदों को हम उल्टा बुनते जाएंगे। देखिए हमने ये सारे फंदे हमने उल्टे बुन लिए। अब ये फंदा आ गया है जो हमने एक का तीन बनाया था, इसको हम बिना बुना ही उतार देंगे। ऐसे ही देखिए हमने इसको बिना बुना ही उतार लिया तीनों को एक साथ। अब ये बीच का फंदा जो हमने बिना बुना रखा था पिछली साइड से, इसको हम उल्टा बुन लेंगे। फिर से ये तीन फंदे हैं, इनको बिना बुना ही उतार लेंगे। बीच के सारे फंदों को उल्टा बुन लेंगे। देखिए इस तरह से ये हमने तीनों फंदे एक साथ उतार लिए। अब इस सिलाई को कंप्लीट कर लेते हैं। साइड हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो गई है। अब हम राइट साइड में आ गए हैं थर्ड रो के लिए। यहाँ पर हम एज स्टिच को सीधा बुनेंगे, चार फंदे उल्टे बुनेंगे, इसके लिए धागा आगे लाएंगे और चार फंदों को उल्टा बुनेंगे। चार फंदों को उल्टा बुनने के बाद धागा पीछे ले जाएंगे। अब देखिए हमने क्या करना है। ये जो हमारे तीन फंदे हैं, जो इकट्ठे हमारे तीन फंदे हैं, इनको हम फर्स्ट नंबर पे लाएंगे और ये जो हमारे पहले के दो फंदे हैं इनको पीछे से हम पीछे ले जाएंगे। देखिए देखिए इनको हमने छोड़ दिया। ये फंदा हम फर्स्ट नंबर पे ले आएंगे और इनको पीछे ले जाएंगे। यहाँ पर हमें इनका केबल बनाना है।
देखिए, ये जो हमारे तीन फंदे इकट्ठे थे वो पहले नंबर पे आ गए हैं। अब इनको हम बुनेंगे आगे की तरफ से इस तरह से, जैसे हम नॉर्मल फंदा बुनते हैं सीधा। ये हमने फंदा बुना और इसको उतार दिया। देखिए इस तरह से हमारा केबल बन के तैयार हो गया है। अब ये जो हम फंदे दोनों पीछे लेकर गए थे इनको भी एक एक करके सीधा बुन देंगे। ये हमने इनको एक एक करके सीधा बुन दिया। अब ये बीच वाला जो फंदा हमारा है जिसको हमने पहले सिलाई में बिना बुना रखा था, इसको हम इस सिलाई में भी बिना बुना ही उतारेंगे। अब हमने देखिए फिर से केबल बनाना है, तो ये हमारे तीन फंदे हैं इकट्ठे, इनको हमें ये दो फंदों के बाद लेके जाना है। ये पहले दो फंदे हम इनको उतार लेंगे और पीछे से हम इन दोनों फंदों को आगे की साइड लाएंगे। पहले हम इन दो फंदों को बुनेंगे, एक और दो। अब हमने इसको बुनना है। अब इसको देखिए हम आगे की साइड से जैसे नॉर्मल फंदा बुनते हैं इस तरह से नहीं बुनेंगे। देखिए नॉर्मल फंदा हम कैसे बुनते हैं, ऐसे ऐसे नहीं बुनेंगे, बैक लूप से बुनेंगे इसको, पीछे की साइड से। पीछे की साइड से इस तरह से सिलाई में लेंगे और इसको सीधा हम बुन लेंगे। अब देखिए ये दोनों तरफ का केबल हमारा बनके तैयार हो गया है। ये इधर हमारा केबल बन गया और ये इस साइड बन गया। अब फिर से इसी प्रोसेस को करेंगे, चार फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे ले जाएंगे। अब यहाँ पर हमें केबल बनाना है, तो इन दोनों फंदों को पहले हम उतार देंगे। पहले केबल वाले फंदे को हम बुनेंगे आगे की साइड से और फिर इन दोनों फंदों को बुनेंगे एक एक करके। बीच वाले फंदे को बिना बुना ही उतार लेंगे और फिर से सेकंड केबल बनाएंगे। देखिए पहले इन दोनों फंदों को बुनेंगे और फिर बैक लूप से केबल वाले फंदे को बुनेंगे।
देखिए, इस तरह से ये हमारे दोनों केबल बनकर तैयार हो गए हैं। चलिए इस सिलाई को ऐसे ही कंप्लीट कर लेते हैं। राइट साइड रो थ्री कंप्लीट हो गई है। अब रॉन्ग साइड में आ जाते हैं रो फोर के लिए। यहाँ पर हमने सारे फंदों को उल्टा बुनना है। हमारी सिलाई में जितने भी फंदे हैं सबको एक एक करके हम उल्टा बुनते जाएंगे। चलिए इस रो को बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं। ये चार सिलाइयों का हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो गया है। अब इस डिज़ाइन को आगे बढ़ाने के लिए हम इन्हीं चार सिलाइयों को बार बार रिपीट करते जाएंगे। I hope आपको ये पसंद आएगा, आप इसे ज़रूर ट्राई करेंगे। Thank you.